कोटा बुंदी तामाम हारोटी शेत यह हमारे सामाजिक राजनितिक चात्य जीवन से हम यहां पर ही सब कुछ हमने अन्भोग किया यह इसी के यहां कि जनता का प्यार मिला सिने मिला आशिरवाद मिला और हमने इस सारे शित में लंबे समय तक जनता के अभाव कटनायों के लिए भी संगश किया किंद्र में मानिय प्रधान मंति नहिंद मोदी जी के नितत में सरकार बनी है तीसरी बार सरकार बनी है आइसे बार जान रेंद मोजी के मितत में देश आगे बढ़ेगा हमारी कोशिश होगी कि राज्य और केंद बिलकर राज्य में भी भारती जनता पार्टी की सरकार केंद में भारती पार्टी यह सेयों काफी वर्सों बाद राजस्तान को मिला है और इसलिए हमारी कोशिश होगी कि किस तरीके से दूनों सरकारे मिलकर यहां की अपेक्षाय आकानशाओं को पूरी कर सके और विकास के मोडल पर इंफायस्टर्चर के मोडल के साथ साथ रोजगार सरजन के साधन उपलब दो सके ताकि नए जवानों को रोजगार मिसे आज मुझे कुशी है कि देश के अंदर नए प्राइविट सेक्टर हर सेक्टर के अंदर जिस तरीके की प्राइविट सेक्टर के अंदर निजिश्टर के अंदर लोग भारत में इंवेश्टमेंट कर रहे हैं और दुनिया के देश भी भारत में इंवेश् काल मिलेगा और भारत को हम प्रयाटन की डस्टी से भी दुनिया का आज भी हमारे सांसक्रति विता हैं हमारी है अलग-अलग हमारी भोगोली के स्थी कि करन दुनिया के प्रयाटन यहां पर आते हैं तो ऐसे बहुत सारे सेक्टर हैं जिसमें भारत देश लगातार आगे देश के तीसे कारेकार मुझे आशा है कि देश नहीं किर्तिमार हसिल करेंगे अधर देर तक लोगसभा चलाई जब राष्पति अब बासर पर चर्चा हुई नियमा में बदलाव किया गया तक क्या उस पर क्या कहना चाहेंगे मेरी कोशीश रहती है कि मुझे जो कि जारी मिलिये यह संस्ता लोगस्वा हमारे लोक्तंत का मंदिर है आस्ता का केंद्र है लोगों के विश्वास का केंद्र है इस पर देश के चुने लोगों की उपिक्षा आकांशां है अपने-अपने सबी लोग को अपने श्यत्र के आकान शयाब प्रक्षाय बताएं और सबका सामईक रूप से देश के विकास में योगदान हो इसलिए कोशी रहते हैं कि संसद जितनी देर राती तक चलेगी उतनी चर्चा समाद होगा सबका मत आएगा और उस मत के साथ हम सामईक विलकर अबादे पाएं